नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने उनले इस अस्थान परेक्षाप्रस में EPFO, SSA की वेकेंसी आप सभी के लिए आ गई है और एक बहुत अच्छी वेकेंसी है इस पूरे वेकेंसी में कि कैसे हम इसकी तयारी करें क्या best strategy होनी चाहिए पछली बार क्या हुआ था, क्या गलती है बच्ची किये दे इस बार क्या गलती नहीं करना है NTA ने पूरा pattern बदल दिया है समगर जानकारी मैं आप सभी के लिए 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 हूँ बहुत important आपके लिए session है और यकीर माने अगर यह पूरा session आप देख लेते हैं तो आपको confidence level और आपको बहुत अच्छा मागदसन मिलने वाला है तो सरप्रदम यदि आप channel पे नए हो channel को subscribe बहुशे कर लो क्योंकि EPFA का EPFA जो भी है SSA का A to Z आपकी यहाँ पे preparation strategy हो सकती है तैयारी हो सकती है उस पे सारे कड़ी सब कुछ आपको परिक्षा प्रस channel पे मिलने वाला है आपने thumbnail देख लिया होगा कि इसमें हम लोग बात करने वाले हैं कैसे करें तैयारी और सबसे बड़ी बात पिछले बार की cutoff की चल्चा करेंगे इस बार का cutoff क्या हो सकता है क्या किताबे होनी चाहिए क्या अरणीत है क्या coaching करें या self study से हमारा काम बन जाएगा sectional cutoff का क्या फरक पड़ा था क्या फरक पड़ सकता है कितने form total apply हो सकते है पिछली बार कितना form पड़ा था यहां पर अगर EPFO की बात किया जाए EPFO SSA की बात किया जाए 2018 के हम cutoff की बात कर लेते है ठीक है 2018 के EPFO SSA का cutoff है total जो vacancy थी पिछली बार मैं आपको बता दू 2189 vacancy थी 1889 vacancy आई थी 18-19 में 19 में यह 18 भी नहीं बोलू 19 बोलू है ना यह final होते होते जो आपका हो गया था final होते होते 2021 लग गयते उसका कारण भी यह था कि बीच में आ गया था COVID 2189 vacancy थी उस बार जोन वाइज vacancy इस बार भी यह उस बार भी था अंतर यह था कि पिछले बार IBPS को दिया गया था और IBPS ने इस परिक्षा को करवाया था और IBPS ने अपने पैटन पर करवाया था जैसे वो पीओ बगएरा का करवाता है इस बार बहुत सारी चेंजिस हैं लेकिन जोनल वेकेंसी तब भी थी जोनल वेकेंसी अभी है एक पेपर आपका तब भी होगा सब कुछ बहुत इजी है बस यहाँ पे केवल कटॉप जो होता है वो रीजन वाइज होता है वो भी मैं आपको एक एक बात इसी सेशन में समझा दूँगा बहुत इतना अंसे तो हाइस्ट जो वेकेंसी रीजन था पिछली बार में महाराष्ट था 545 इस बार भी आप देखोगे तो महाराष्ट में सब सब्साधा पंजाब था पड़े थे यह मा आपको बता दूँ पियर चार सौ पंचानवेश हाजार चार सो पंचानने वन चानवे हुए थे मैं पंचाननवे जार पांस सो एप्रॉक्स में इसे लिए चल दा हूँ और जो फेज वन में क्लियर किये थे फेज टू के लिए वो 22,229 वेकंसी थी अब एक बात यहां पर समझेगा कि पिछली बार APFU ने क्या कहा था आई बीपेस के माध्यम से कि हम जो फेज 3 होगा याने कि जो इसकिल टेस्ट है टाइपिंग टेस्ट है उसके लिए 1-5 की रेशियो में लेंगे जो कि इस वेकंसी में 1-10 का रेशियो है पिछली बार प्रिलिम्स भी था मेंस भी था फिर इसकिल टेस्ट था इस बार आपका क्या है केवल और केवल एक फेज उसके बाद इसकिल टेस्ट है तो यहां पर देखा जाए 22,239 बच्चों ने फेज 2 के लिए अपेर हुए थे उनमें भी लगभव 20,000 बच्चों ने के लेट होना था तो आप यह समझ सकते हो कि इतने बच्चे पिछली बार क्लियर ही नहीं कर पाये थे एक्जाम केवल 25 बच्चे ही एक्जाम क्लियर कर पाये थे तो जहिए उसी बात है कि 2189 में से 2500 बच्चे अब इसमें कोई कॉम्पेटिशन था ही नहीं इसकिल टेस्ट के ल बार भी है लेकिन पिशली बार जो EPFO नहीं रायत किया था वो सेक्ष्ट कटॉफ जनरल के लिए 40% और अधर कर्टेग्रीज के लिए 35% का किया था इस बार भी आपका हो सकता है सेक्ष्ट कटॉफ 40% ही रहे तो 40% जब सेक्ष्ट कटॉफ हो जाता है तब बहुत समस्या हो जाती है बच्चे सेक्ष्ट कटॉफ में ही लटक जाते हैं और फैनल हो नहीं पाते हैं तो इस बार मैं आपको पूरी स्ट्रेजी सेयर करने वाला हूं कि वर्स 2023 में EPFO की तयारी कैसे करनी है सेक्ष्ट कटॉफ से हमें कैसे वशन है और कितना जा सकते हैं अगर हम पिछली बात करें तो जो रीजन वाइस कटॉफ था वो लगबग 140-140 के आसपास है 230 में से 182 तक गया था अलग-अलग जून का लेकिन कारण यह था कि कई बार कुछ ऐसे जून थे जहां पर एक ही या दो ही बच्चे थे तो जहीं से बाते वहां पर कटॉफ क्या हो जाता है पर आप देखो कि कटॉफ का दोहार 2018-19 वाला था उनमें से इंग्लिस लेंग्विज के 30 मार्स में से 10.5-0 35% किसके लिए था SC, ST, OBC, NCL, PB, PW, BD, XS, जो सर्विस में थे इनके लिए 35% और और EWS के लिए कितना था 40% 12 नंबर था ऐसे सम्में 40% इसमें 35% इस बार भी हो सकत है कि आपका जो sectional cutoff होगा वो यही रहेगा बट क्योंकि अब क्या है इस बार में यह 30-30 ना होके इस बार आपका question जो है वो भले ही 30-30 question है लेकिन marks 120-120-120 marks और पिछली बार computer नहीं था है इस बार computer भी है मार्लब 30 English, 30 reasoning, 30 आपका maths यहाँ पे English जो है इस बार 50 कर दिया गया ह इसके बाद इसके अलावा इसमें क्या कर दिया गया है? GS कर दिया गया है यह भी 30 कर दिया गया है और एक computer आ गया है यह आपका क्या कर दिया गया है? 10 कर दिया गया है तो यह सारे प्रतेक चार नंबर के हैं negative इसका one fourth है और 120-120 marks का है हम उसके भी discuss करेंगे कि इस बार का pattern क् पिशली बार अगर आप यह cutoff देख लो हाला कि इन cutoff से कोई मतलम नहीं होगा क्योंकि पिशली बार scene बिलकुल अलग था इस बार जो scene है वो बिलकुल अलग है और इस बार का cutoff बिलकुल अलग होगा इस बात को समझेगा पर आप देख सकते हो आनपदेश रीजिन का इस बार भी केवद single stage का मार्स जोड़ेगा यह अलग अलग जोन का मैंने यहाँ पर cutoff का इसले लेके आया हूँ आप हिमाचल का देखोगे तो यहाँ पर 72 था अन्रिजर्ब्ड का हर्याना का देखोगे तो न्यासी था गोवा का एक क्यावन ही था केरल लीजन का देखोग 58 सबसे कम अगर देखा जाए तो यहाँ पर 82 और 86 यह अन्रिजर्ब्ड यहाँ पर 86 गया हुआ था आगे देख लिए सबसे ज्यादा जो आप लोग चाहते हो उत्तरकंड और यह उत्तरपदेश वाले रीजन को भी देख ले इधर अगर आप देखो तो उत्तरपदेश वा 2019 की वेकंसी थी उसमें सीन यह बना था कि क्योंकि IBPS की पैटर्न पर था तो बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई ही नहीं किया था बहुत सारे बच्ची क्योंकि इंग्लिस में और डिस्क्रिप्टिव पेपर भीता वहां पर ऐसे राइटिंग प्रसेस राइटिंग होता ह बहुत सारे बच्ची जो हिंदी बासी छेतों के होते हैं वो एप्लाई ही नहीं किये थे बैंक एक्जाम के पैटर्न के बदोलग बट इस बार नंबर ओफ एप्लिकेशन ज्यादा आने वाले हैं क्लेरिकल पोस्ट पे मैं आपको बता दूँ कि अगर अल इंडिया लेवल का कोई भी एक्जाम होता है तो उसमें 3,4 लाग के जो होते हैं फॉर्म पड़ते हैं इस बार भी आपका एप्रॉक्समेट नहीं ज्यादा पड़ेगा तो धाई लाग से लेके चाल लाग क्योंकि डेटा बहुत रेंडम है परियाप समय दिया गया और फॉर्दर आगी कोई वेकेंसी नहीं है इस कारण से नंबर ओफ एप्रिकेंट्स इस बार जादा होने वाले हैं और सबसे बड़ी बात है क्योंकि अधर कोटा का इस बार क्या कर दिया है फीस निल कर दिया है केवल चासी पद है इस टेनो वालों की बात करूं तो यह उन पर पैटर्न अलग है जैसे इससे में 5 पार्ट पूछा जाएगा जो आपका इस टेनो वाला होगा उसमें केवल तीन पार्ट पूछा जाएगा जिसमें इंगलिज 100 कोशन की पूछी जाएगी और 50 का आपका जनर्र यह च्छा जाएगा और 50 का जीएगा जिसमें GSG की करिंटर एवेर्नेस सारे आपके होंगे वो 50 कोशन का होगा 200 कोशन वह आपके 800 नंबर का होगा उसमें प्रते के पर पूछन चार नंबर का होगा निगेटिव बन फूर्थ होगा तो 800 नंबर का आपका स्टेनो वाला भी लगबार आपकी तैयारी दूनों की सेम रहेगी जहां पे SSC में क्या है आपका graduation मांगा हुआ है वहीं पे आपका steno में क्या मांगा हुआ है केवल 12th लेवल पे आप सकते हो यह सारी जनकारी दी जा चुकी है इस बार जो highest vacancy region है वो महराष्ट और तमिलनाडू है परशली बा सारों के अलग से आपको वीडियो बना दूँगा कि किस रीजन से आपको form apply करना है 27 तारिक से आपको form चालू हो रहा है और 27 तारिक के बाद से जब form भारोगे तो कौन सा जोन आप लोगे reason किस रीजन से apply करो मैं एक बात बता दू कि आप किसी भी रीजन से apply कर सकते हो आप आपको reason का preference चूज करना है 1,2,3,4,5 के इस आप से और सारे reason पर select करते हो आना है तो किसी भी reason के हो किसी भी reason में apply कर सकते हो आपका examination center आपके choose किये हुए जहां पर चूज करोगे वहां होगा ये बात आप समझेगा NTS बार आसान कर दे पिछली बार क्या था कि जिस region से form हिसाब से आपके preference के हिसाब से आपको दिया जाएगा ठीक है इस बात को clear लेगा इसके बाद भी EPFO कहीं भी आपका कल सकता है NTA कहीं भी आपका डाल सकता है ये है इस बार का pattern धाई घंटा का paper होगा चार question का एक marks होगा 30 question general aptitude यानि कि आपका क्या होगा ये आपका reasoning section है 120 number का general knowledge और general awareness यहाँ पर पिछली बार क्या था financial awareness पूछा था तो आप वहाँ पर देखोगे कि बहुत सारे question केवल economic stump से बढ़ने पड़े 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 थे इस कारण से बच्चों के marks कंभी हो गयते और sectional top में बहुत जादा वो fail होगे थे यही कारण था कि 95,000 बच्चे जो stage क्वालिफाई कर पा रहे हैं और मेंस में भी केवल कितने पच्ची सो बच्चे क्वालिफाई कर पा है इस बार scene थोड़ा सा अलग रहेगा sectional cutoff यहाँ पे भी है general के लिए लगभग 40% रहेगा तो 1248 लगभग आपको पतेक section में 48 नंबर लाना है और लगभग आपको इसमे general English में 80 नंबर लाना है इस बात को आप समस्ते पे चलना अगर आप general category या OBC category या AWS category के हो अगर आप अन्य किसी category को हो तो आपको 35% नंबर लेकिया आना है यह पिशली बात हा लेकिन अभी कोई ऐसा disclose नहीं किया है NTA ने हो सकता है कि वो merit basis पे करें बट आपको ज्यादा जो chance है वो मैं आपको बता दूँ 99% chance क्या है कि जो general general हो गए OBC हो गए और आपका EWS हो गया इनके लिए 40% sectional cutoff हो गया और जो अन्य category हो गया SC हो गया ST हो गया PH हो गया या फिर आपका एक्स सर्विसमेन हो गया ESM हो गया यह आपके क्या हो जाएंगी इनके आपके 35% का sectional cutoff लगेगा और यह आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि आपको कैसे इन sectional cutoff हो clear करना है वो साइज रणनीत मैं आपको यह आपको बताने वाला हूँ सबसे बड़ी बात की कैसे तैयारी करना है यह तो पेज आगया कि जो हम course चला रहें इसके बार मैं बाद में discuss करूँगा अभी मेरा उद्देश यह नहीं है कि आपको कैसे करने है और अब कैसे करना है और सबसे बड़ी बात है कि selection कैसे देना है तो बहुत ज़दा पिछली के number of जो बच्चे होंगे apply करने वाले वो भी अलग होंगे तो एक बहुत अच्छा chance इस बार बन रहा है और इस बार globally सारे बच्चों के लिए क्या हो रहा है यह एक open to all form हो गया है बहुत अच्छा form है सबसे अच्छी बात है एक पीए फो ऐसा से कि कि लगभग आपके 50,000 स जान लो कि जो salary है वो लगभग आपकी 50,000 बनेगी इन हैंड आपका 45,000 कटने पिटने के बाद आपका 45,000 के आएगा इन हैंड salary होगी आपके हाथ में आएगी तो इस post पे 45,000 से यह starting है 45,000 से joining बहुत बढ़ी बात होती है इस कारण से मैं सभी को बोल ला हूँ किसकी तयार मैं सुरू से लेके अंधर तक आपके साथ रहेगी पूरा guide करेगी पूरा content provide करने वाली है पूरे class provide करने वाली एटुजिट solution आपको देने वाली है तो अब तैयारी में कोई भी कमी मत रखो अब कैसे करना है इसके बात कि हम लोग यहां पे चर्चा खल लेते हैं तो तैया यहां पर निजात पाएं sectional cutoff हम कैसे clear करें क्योंकि अगर आप suppose करो कि इस बार क्या है 600 नंबर में अगर आपके 500 500 नंबर भी आ जाते हैं और section किसी भी section में आप फेल हो जाते हो तो क्या हो जाएगा पूरे के पूरे examination में बाहर हो जाओगे और अधिक्तम बच्चों के एक 25% है सबसे पहले हम इस पर चल्चा करते हैं हमारे पास section कितने हैं हमारे पास section है maths और maths में अगर देखा जाए तो आपके 30 questions है 30 questions का अगर 40% लिया जाए तो आपके पास 12 questions आपको minimum करना है reasoning, reasoning में भी आपको 12 question करना है out of 30 GS में भी आपको 12 question करना है English में भी आपको क्या करना है English में आपको थोड़ा जादा है यहाँ पर English के अगर बात किया जाए English में आपके पास total 50 question है और 50 question का 40% निकाला जाए तो 20 question आपको minimum यह unreserved category के लिए बोल रहा हूँ ऐसे ही बाकी जो 11 question 10 question पर कम बन जाएगा और एक computer है क्योंकि यहाँ पर 10 ही question है तो 10 question का मलब 4 question आपको यहाँ पर करना necessary है अनिवार है अब computer में 10 question में 4 question करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इंगलिस में भी आपके 50 question में से 20 question करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यहाँ पर sectional cutoff नहीं पसेगा इवन 30 question में GS में भी 12 question section में नहीं आटेगा सबसे ज़्यादा जो बच्चे होते हैं सबसे ज़्यादा बच्चे अटकते या तो maths में है या थोड़ा बहुत किसमें अटकते हैं GS में अटकते हैं और यहीं पर इनका sectional cutoff सबसे ज़्यादा क्या होता है कम हो जाता है reasoning भी आपका scoring subject होता है तो यहाँ पर भी sectional cutoff की कोई दिक्कत नहीं होती यहाँ पर पार कर ली जाओगे थोड़ी बहुत दिक्कत बच्चों को English में आने वाली है तो यहीं अभी sectional cutoff हमें कैसे clear करना है इसी इसको समझते है पहली बात तो NTA ने syllabus disclose नहीं किया है कि इसका क्या हो जाएगा syllabus क्या हो सकता है यह आपको नहीं बताया गया तो syllabus आपका जैसे general paper होते है उसी हिसाब से आपका इस exam का भी syllabus होने वाला है math में आपका basic arithmetic पतलब की आपका percentage हो गया profit loss हो गया आपका time work हो गया या फिर time speed distance हो गया आपका average हो गया आपका number system हो गया mensuration हो गया थोड़ा बहुत advanced topic को भी हम लोग यहाँ पर cover करते चलेंगे क्योंकि disclose ने किया है तो algebra से question यह पोच सकता है थोड़ा बहुत demetry से पोच सकता है और क्योंकि यह general aptitude बोला है mental aptitude बोला है तो वहाँ पर यह क्या कल सकता है di पूचेगा या तो reasoning में पूच लेगा या तो math में पूच लेगा reasoning में इसलेबस की बात कुरों तो odd on out हो गया analogy हो गया silox हो गया क्लासिफीकेसन के questions हो गया direction sense के questions हो गया coding decoding के questions हो गया verbal non-verbal में जितने भी part है उन पे question होगा non-verbal के थोड़ी से कम पूचे जाएंगे verbal के आपके जादा question पूचे जाएंगे और सबस्यादा question NTA रखता है number series का alphanumeric series इन सब के GS में बात करूँ तो GS में आपको conventionally part को तो पढ़ना ही पढ़ना है लेकिन सबस्यादा आपको दिमाग लगाना है current affairs और static gk में यहाँ से question सबस्यादा होंगे computer के लाब बिल्कुल परिशान मत हो सबस्यादा question आपके MS office और internet से होंगे जो आसी सर आपको बहुत बहुत बहुतरी तरीके से cover करवाने वाले हैं रही बात English की तो 50 question है जिसमें आपके 2 part है एक आपका reading comprehension से question होगा वो भी objective based question होगा और बाकी आपके grammatical होगा तो इसमें अगर English की बात करूँ तो इसमें तीन person है एक तो आपका vocab section है दूसरा आपका grammar section है और तीसरा आपका क्या है reading comprehension section है इसमें से हो सकता है 10 से 20 question अभी क्योंकि ये पहली बार इस pattern पर हो रहा है तो वो सकता है 10 question भी पूचे वो सकता है 20 question भी पूचे और rating comprehension ही सबसे बड़ी आपका English में नईया पाल लगाएगा तो rating comprehension कैसे करना है ये सारे चीज़े मैं आपको जब individual आपका strategy बना जाएगा subject का वहाँ पर बताऊंगा लेकिन अभी आप मानके चलो कि यहाँ पर सबसादा number उठने वाले है और उसके आप vocab से vocab में जैसे क्या हो गया one word substitution हो गया idem phrases हो गया यहाँ से आप आराम से कर सकते हो मैं पूरा आपको एक booklet दे दूँगा जिसमें से important one word substitution होंगे और इस बात के मैं गारेंटी दे रहा हूँ कि एक भी आपका idem phrases या one word substitution या synonyms या antonyms उस PDF के बाहर नहीं होंगे बस आपको vocab पढ़ लेना है और अगर मैं लगत 20 question grammar और vocab का पूचा तो कम से कम 18 question vocab का होगा 12 question grammar का होगा grammar में जैसे क्या होगा फिलर पूच लेगा आप से sentence improvement पूच लेगा पीकी वालेस पूच लेगा जिसे पैरा जंबर्ड कहते है इन तीन पार्ट से आपका पूचेगा और हो सकता है कि आपके फिलर में part of a speech या फिर इस पंक्टुरिसन से question directly put कर सकता है क्योंकि NTA ऐसा question पूच्टा आ रहा है और NTA के pattern को हमें समझना बहुत ज़्यादा जदूरी है तो ये रही हमें sectional cutoff में हमें इतना लेके आना और कैसे लेके आना है बस अगर आप समझो कि अगर मैस में आपको sectional cutoff clear करना है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं किवल दो chapter आप एक number system अच्छे से cover कर लो है ना मैं इसे दूसरे पेंसे कर दे रहा हूँ एक number system sectional cutoff करने के लिए एक आपको number system अच्छे से तयार कर लो number system के बाद एक DI अच्छे से तयार कर लो तो match के sectional cutoff clear हो जाएगा reasoning में आपको केवल क्या कर लो आप series कर लो आप direction के question कर लो आप blood relation कर लो जो आसान होते हैं जो इतना pattern पे चलते हैं जिन में आपकी question फंसते नहीं है और या फिर आप odd one out ये ये अगर चार पोसन आप तयार कर लो तो इसका sectional cutoff clear हो जाएगा GS में आप केवल current affairs और static तयार करो यहाँ पर मैं अभी यह नहीं बोलूँगा कि आप convention मलब history, geography, policy इनकी बात नहीं कर लो केवल और केवल आप current affairs पर लो static पर लो आपका GS में अच्छा number उठ जाएगा और उसके बात English में आपको केवल vocaps और ready compression पर ध्याम देना है अभी grammar पर ध्याम नहीं दोगे तो आपका यहाँ पर sectional cutoff clear हो जाएगा computer में आप जितना आसिसर पढ़ाएंगे जादर जादा आपको किस पर focus करना है केवल अगर office पढ़ लोगे office में भी कई सारे MS office जिसे बोलते है इसमें सबसे जादर जो पढ़ना है आपको MS word पढ़ना है और MS power point और MS action तीन topic को अच्छे से पढ़ लोगे तो आपका यहाँ पर भी sectional cutoff clear हो जाएगा तो यह topic wise आपका sectional cutoff clear हो गया लेकिन क्या कीवल sectional cutoff clear करने से से हमारा selection हो जाएगा नहीं हमें selection लेने के लिए हमें overall cutoff पे भी अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी overall हम cutoff कैसे clean करें तो इसमें पहले बात तो तीन stage था prelims था उसके बाद फिर में उसके बाद था अब एक ही stage हो तो एक ही stage में आपकी cutoff high रहने वाले है पहली बात तो मैं बता दूँ 1-10 ratio में होगा अगर मैं ssa की बात करूं तो 2674 और अगर मैं किसकी बात करूं इस्टेनों की बात करूं तो उसमें से 180 यानि टोटल 2800 पद है और 2800 पद में है minimum फिर भी मैं बोलाओं 2.5 लाग से कम तो फॉर्म नहीं पढ़ने वाले हैं इस बार इस बार की वी guarantee है जादस ज्यादा भी 4 लाग से ज्यादा फॉर्म नहीं पड़ेगा यह maximum लिमिट है और जो minimum लिमिट है वो धाई लाग की है जब फॉर्म भर जाएगा तो मैं आपको बता दूँगा कि कितने फॉर्म इस चिंता नहीं करना है पहले आपका इस written exam हो जाएगा उसके बाद आपका टाइपिंग होगा कभू टाइपिंग होगा यह भी मैं बता दूँग फॉर्म आपका 27 तारिक से चलेगा उसके बाद फिर आपका अपहल तक पुरा फॉर्म चलेगा उसके दो महीने बाद आपका र करते हो हिंदी वाले जो नहीं सीखे वो भी सीख लो और अगर नहीं हिंदी सीखे हो तो आप इंग्लिज सीखो वो ज्यादा बेटर है वो आप आराम से कर सकते हो तो इतने फॉर्म पढ़ेंगे अब इतने फॉर्म में क्योंकि सेक्शनल कॉट आफ है तो मैं इतना बच्चे के वाल पास करेंगे अगर मैं मोटा मोटा एवरेज 3 लाक ले नहीं तो 1.2 लाक बच्चे ही क्या हो जाएंगे वहां पर क्वालिफाई करेंगे स्थेक्शनल कॉट आफ क्वालिफाई करेंगे और उसमें भी 1,2000 बच्चों को क्या करना है इस टेश्टू में अगर final competition देखा जाए तो चार seat में आपको एक seat का competition on average बनता है और इस algorithm के साथ आपको तैयारी आगे बढ़ानी है अब सबसे बड़ी बात है कि भले भी आपका 1 4th का ratio, 1 10th का ratio बट आपको अपना excellence करना है एक चीज़ मैं बताऊंगा कि पिछली बार की तरह ऐसा नहीं कि stage 1 मे जैसे बहुत exceptionally high cutoff चे लगे था इस बार नहीं होने वाला है क्योंकि zone wise क्या होता है vacancy कम होती है तो किसी zone का जादा जा सकता है बट on average अगर आप निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा वहाँ पे average लगबग approximate ही रहता है और आपको score कहां पे लेके जाके करना है जो target आपका होना चाहिए वो 75 to 80% आपका क्या होना चाहिए target होना चाहिए मतलब 150 question में कम से कम आप 105 से लेके 120 question को सही करने का प्रयास करो और इससे ज्यादा में तो आप 100% sure हो जाओगे तो 105 से लेकि 120 question तक आपका score correct question की बात करो क्योंकि one-fourth आपकी negative भी है 150 question में देखा जाए 45 question का relaxation कम नहीं होता बहुत अच्छा होता है और 105 question भी targeted तो हो जाता है अब यह बात अलगी किसी zone wise में जैसे महाराष्ट में ज्यादा vacancy है तो उसमें जो average जाएगा हो सकता है सकता से 72% के बीच में जाए किसी page में जैसे कि उत्राखंड में बिल्कुल कम है पंजाब में कम होता है तो हो सकता है कि यहाँ पे जब 80 seat होती है तो यहाँ पर exceptionally high भी जा सकता है cutoff हो सकता है 85% cutoff चला जाए क्योंकि जो top पर बच्च जाते हैं उसमें number of form ज्यादा पढ़ेंगे इस बात को भी समझना तो फिर से जो reason जहाँ पर कम vacancy हो सकता है वहाँ पर फिर भी कम cutoff आ जाए but vacancy कम होती है तो बहुत ज्यादा randomness देखने को मिलती नहीं है तो यह रही हमारे overall cutoff की चर्चा अब हमें यह 105 question करने कैसे तो 105 question मे जो सबसे जादा आपको score करना है वो करना है reasoning में अगर यहाँ पर हिंदी भी होता तो हिंदी वासी छेते के लिए हिंदी में number उठाना आसान हो जाता है बट reasoning में 30 question में आप कम से कम 25-28 question बहुत आराम से कर सकते हो NTA करा रहा है जो बहुत hard paper नहीं देगा banking जैसे reasoning नहीं होग अगर आप मेरी पूरी class कर लिए तो 30 question में से मैं 25 प्लस आपको math दिला दूँगा complete theory class complete आपको practice करा के complete आपका test लेके सब कुछ anyhow मैं 25 करवा दूँगा बाकी selection से अगर आप कहीं भी जुडते हो तो भी मैं आपको इतना बता दूँगा 30 में 20 प्लस आपको scoring minimum करना पड़ेग English की बात करें English में भी scoring जो English भासी छेतर होते हैं बच्चे वो सब्चादा score यहीं पे करेंगे और इस 50 question में से वो कम से कम 40 प्लस लाने का प्रयास करेंगे और जो 40 प्लस प्लस करेंगे उनी का selection होगा बट अगर आप अंगरेजी भासी छेतर से नहीं हो तो आपको अपना target 35 इस question से कम भी नहीं रखना है यह minimum आपका target होना चाहिए computer है computer में मैं यहां पर आपको relax नहीं दूँगा मैं इतना आपको बोलूँगा परिक्षा प्लस पर आसे सर की class आप अवश्य करो और अगर इतना कर लोगी तो यह 10 question में 8 से 9 question guarantee के साथ वे एक दो question जो जा भी रहा है वो इसलिए जाएगा कि वो आपकी गलती से जाएगा वजना गर आप पुरा पढ़ लोगी तो 10 के दसो question आसीस है जिस लेबल पर पढ़ाएंगी computer वो खोधी mtech है computer science है तो आपका cover करवा देंगे बहुत कम class है ऐसा नहीं कि इसके पीछे हम 100 class देदे वो मैं नहीं करूँग आपका बहुत अच्छे से cover हो जाएगा और यहां पे भी आप अगर करो तो आठ नो कोशन हो गया अब आती है GS क्यूंकि यह सबसे लाश में लिखाओ सबसे random subject है तीस question है लेकिन अगर आपका current और static अच्छा तयार रहा तो आप 30 में 20 प्लस बहुत आराम से score कर लोगे और अगर current और static नहीं तो यहां अब कितना भी अच्छा कर लो आप 15 से उपर score नहीं कर पाऊगे और यहां पर बच्चा average score करता है 30 में से 15 से 20-22 ही score कर पाएगा इस बात को समझा तो यह अगर आप pattern बना के लेके चलते हो यह अपका target लेके चलते हो तो पचीस-पचीस-पचास 50-40-90-90 और 10 अगल लिया जाए तो यहां पर 98-90 और minimum अगर 15 लिया जाए तो 98-15 एक सो बारा कोशन आपके यहां पर सही होते हैं तो यह आपकी strategy होनी चाहिए अप सबसे बड़ी बात है कि कहने में तो बहुत आसान है सर कि हम इतने question ले हैं लाएं कहां से cover कहां से करें तो स आप एकदम दूर पीते बच्चे नहीं हो यह बात आप सभी को समझ में आना चाहिए कि कहां से आपको तयारी करने हैं कहां से तयारी नहीं करने हैं कहां से जोड़ना नहीं जोड़ने मैं आपको थोड़ा सा hint देता हूं पहली बाद तुम आपको बता दूं कि टीम परीक् होने वाली है ठीक है ना जो क्लास होने वाली है एक अप्रस से स्टार्ट होने वाले और तब तक यह फीज 599 रुपए केवल रखी गई है इसमें आपको सारे के सारे नवींतम पार्ठ का मिलेगी लाइब क्लास प्लास पहले आप लाइब देख लोगे उसे कितनी बार भी सकते हो परिक्षा प्लास परी यह सारी क्लासेश चलेंगी और उनका रिकादड़ी एक सकते हो वह वीडियो आपने डाउनलोड भी कर सकते हो कई बास देख सकते हो इसमें 5 टेस्ट आपको ऐंलाइन मिलेगा सभी टेस्ट के व्याक्यात में खल मिलेग इससे जादा जो ज़ उसकी आती है तो मैं आप बता दो बहुत सारी ऐसे संस्ताय होगी बहुत सारी ऐसे पॉप्रिकेशन होगे जो तुरंत ही ये बोलने लगते हैं कि हाँ हमने EPFO की किताब निकाल दी आप कुस्टो पर जाओगे EPFO की किताब ढोड़ोगे और आप वहां से करिंदे के आ जाओगे लेकिन एक बिट के लिए मैं आपको बोलूगा आप खुद समझदार हूँ इतना सोचो कि पैटर्न पिशली बार अलग था इस बार अलग हो गया चार दिन पहले ये पता चला है कि EPFO का एक्जाम आने वाला ह SSA का और उसके बार पैटर्न बदलने वाली बार सबसे पहले मैंने ही बताया था आपको कि NTA करा रही है तो इस बार पैटर्न बदलेगी computer भी इसमें होगा तो चार दिन में पांस दिन में कौन सी किताब छप जाती है कौन सी किताब वहां पे इतने बड़े वो होते हैं कि पूरा और जबकि से लेवाज भी डिस्ट्लोज नहीं किया गया है तो होता क्या है बुक्स की मार्केट की मैं बात बता दूं कि content नहीं बदलता कि वल कवर बदलता है और आपको कि चलावा में कि रहता है कि हां भाया पिछली बार की जो किताब है या उनके पास कोई कर्मे पेज़ेस होते हैं या एलो वॉक्स होते हैं परपल वॉक्स होते हैं वहां से कोशन डायरेक्ट उठ रहे हैं यह जो हमारी टीम के इनलिस्टेस हैं उसके भियाप बता रहो और मैं गरेंटी के साथ आपको दिखा भी दूँगा पूर में जितने भी एंटी के हमने तयारी किताब लेना है या फिर आपको कुछ सोच समझ के किसी ऐसी संस्था से जूणना है मैं एक बात बोलूँगा अगर आप सेल्फ इस्टेडी करना चाहरो अगर आपके पास पांसनाने वे बिल्कुल स्वेच्छी का बिल्कुल मत करो बट आप किसी के बहकावें मत आओ अन्य आपकी एक किताब पांसनाने की आएगी सारी किताब लेकिन परिक्षा प्रस आपकी बिल्कुल मैं यह तो इतना बोलूँगा पहली बात तो मैं अभी तुरंद आपको किताब देने पढ़ेंगे क्योंकि बिल्कुल नया पैटन है पूरा रिसर्च है वो चाहे जीस का कोई कंटेंट हो वो चाहे करेंट का करेंट भी एक साथ ने जा सकता धीरे धीरे दिया जाएगा क्योंकि जब खबर नहीं आगी कहां से दिया जाएगा हां मैप्स और रिजनिंग का कंटेंट में पहले थोड़ा प्रोवाइट कर सकता हूं लेकिन उसके बाद आपको यह पूरा ठीक है जन्रेल एंगलिस का और ठीक में यहां पर समाहित किया जाएगा तो यह पूरी किताब डेडिकेटेट टू पूरा जो आपका एपका एपकी एग्जाम पर बनाया जा रहा है और मैं इसे एक बार में दे दूँगा जैसे एक बार में आपको तीन चार्ड चैप्टर 15 चाप्टर 15 चाप्टर 15 चाप्टर क्योंकि टीम इसमें दिन रात मेनत कर रही है कि NTA को research करते हुए कैसे आपकी तयारी करवाई चाहिए बाकी आपकी classes इसमें लगातार चलेंगी class notes आपको यहाँ पर पूरे दिये जाएंगे जो बोर्ट पर पढ़ाया जा रहा है वही दिये जाएगा सारी classes आपकी परिक्षा NCRT के question मिलेंगे इस बात की guarantee मैं आपको दे रहा हूं NCRT से question उठेगा तो यह content की बात रही आप मदद किसी से भी लिए सकते हो जो भी आपके senior है जो भी आपके teacher है उनसे मदद लिए सकते हो बट अगर आप इन सारे hecticness से बशना चाहते हो तो team परिक्षाप्रस आपके लिए बहुत ही dedicated batch इसके लिए launch कर रही है और मैं चाहूंगा कि एक बार फिर से हम लोग को मौका तो इससे पहले NT के दौरा जितने भी exam करवाए गए हैं टाया KVS की JS से हो चाहे फिर हम बात करें कि Supreme Court का JCA का paper हो या फिर कोई SSA का paper हो यह सारे ही paper आभी तक जो NTK कराए गए है या ICODE कराए गए है सब में बहुत अच्छा response हजारों बच्चे जुड़े और सब का अगर मैं दिखा आँगा ये वीडियो लेकि कि हर कोस में कितने बच्चे सेलेक्ट में हैं ऐसे हम लोग डिंगे नहीं मारते हैं बट जरूरी है यह आपको दिखा देना कि कितनी जबादर संदोका शेलक्सन रेशियो यहाँ पर है तो एक बार आप ट्रस्ट करके अगर आप नए हो पुरान करोंड करोंगे सबसे उपर आपको एक एक बात मैं बोलूगा कि हम लोग इस्टेनों का अलग से निकालेंगे एससे वाले में इस्टेनों पढ़ाएंगे सिलेबस अपका सेम रहेगा थोड़ा पैटर न लगए वह बीच बीच में बता दिया करोगा तो इस वीडियो में ब आपको बहुत अच्छे स्कोर करने हैं वो सब कुछ मैं आपको यहां पर लेके आने वाला हूँ तो जरूरी ये चनल को सुब्सक्राइब अवश्य कर लीजे और सेशन पसंद है तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा इसके बाद भी बच्चों यारी आपके पास कोई कोशन बसता है तो आप कमेंट बॉक्स में पने कोशन पूट कर सकते हो उसका उत्तार टीम परिशार पस बहुत अच्छी तरीके से देने का पूरा प्रयास करें और देगी भी फिर मिलते हैं बहुत बहुत धन्यवाद सभी लग